दोस्तों, क्या आपने राजकुमार साहब की betaaj badshah फिल्म देखी है उन्नीस सौ चौरानवे में? देखी ज़रूर होगी, नहीं देखी तो गाने तो सुने ही होंगे। और गाने कैसे सुने होंगे? Audio cassette से सुने होंगे, क्योंकि इस फिल्म में भी बड़े ही प्यारे प्यारे गाने थे। और कैसेट कंपनी का नाम है दोस्तों वेस्टर्न। तो चलिए आपको आज इसके गाने भी सुनाएंगे और इसकी संपूर्ण जानकारी भी देंगे, जिससे आपकी वो पुरानी भूली बिसरी यादें हैं ना Audio Cassette वाली, वो ज़रूर ही ताज़ा हो जाएंगी। तो वीडियो एंड तक देखना, अच्छा लगे तो लाइक करना, अपने दोस्तों को शेयर करना, और कोई भी गाना आपको ज़्यादा पसंद आए तो कमेंट सेक्शन में लिखना कि ये गाना हमने उस ज़माने में बहुत सुना है, कोई यादें जुड़ी हुई हैं, वो भी आज हमारे साथ आप शेयर ज़रूर करना, क्योंकि वीडियो में कहीं ना कहीं आपकी और हमारी पुरानी यादें ज़रूर छुपी हुई हैं। तो चलिए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं और करते हैं उन्नीस सौ चौरानवे में आई betaaj badshah फिल्म का म्यूजिक भरा रिव्यू। तो फाइनली दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारे पास betaaj badshah एक बहुत ही प्यारी राजकुमार साहब की फिल्म थी, उसकी दो Audio Cassette हैं, जिसमें एक सिंगल और मास्टर कैसेट है, दूसरा एक बहुत ही प्यारा कॉम्बो है बोल राधा बोल के साथ। और लगभग इसके गाने भी उस ज़माने में बहुत ज़्यादा सुने जाते थे, जैसा कि आप सभी जानते हैं। मूवी बहुत अच्छी थी और जिन्होंने उस ज़माने में Audio Cassette से अपना मनोरंजन किया है ना, उनको ये सारी जानकारी है और कहीं ना कहीं उनकी यादों में ये Audio Cassette और इनका संगीत बसा हुआ है। तो चलिए सबसे पहले हम आपको दिखाते हैं एकदम original master audio cassette Western company की। तो ये देख सकते हैं दोस्तों, वेस्टर्न कंपनी के बैनर तले आई betaaj badshah की ओरिजिनल मास्टर कैसेट। यहाँ पर दोस्तों हमको वेस्टर्न का लोगो मिल जाएगा, राजकुमार साहब का एक बहुत ही प्यारा फोटो, इसमें शायद ममता कुलकर्णी भी थी, बाकी कौन-कौन थे आगे हम आपको बताएंगे। यहाँ पर लिखा है betaaj badshah। जी हाँ दोस्तों, betaaj badshah, ये 90s के दशक के betaaj badshah हैं हमारे राजकुमार साहब, जैसा कि आप जानते हैं। और इसके प्रोड्यूसर दोस्तों विजय मेहता साहब थे। जी हाँ दोस्तों, इसके प्रोड्यूसर विजय मेहता साहब थे, राइटर डायरेक्टर इकबाल दुरानी जी थे, लिरिक्स समीर साहब के थे, म्यूजिक आनंद मिलिंद का था। इसके गाने बहुत ही ज़बरदस्त थे। और इधर देखने पर वेस्टर्न का लोगो, यहाँ पर लिखा है betaaj badshah, ठीक है। और ये स्टीरियो कैसेट है। यदि हम बैक साइड में देखें दोस्तों तो पाँच और चार नौ गाने इस Audio Cassette में दिए हुए हैं। और इसकी पैकिंग की बात करें दोस्तों तो दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे की इसकी पैकिंग है। फाइनली ये मास्टर Audio Cassette है। चलिए मास्टर कैसेट भी दिखाता हूँ और सभी गाने आपको आज पढ़ के सुनाऊंगा, इसके गानों की झलकियाँ भी आपको सुनाऊंगा। तो यदि आप भी 90s की पुरानी यादें ताज़ा करना चाहते हैं तो वीडियो को स्किप मत करना, कंटिन्यू देखते रहना, कहीं ना कहीं आपके दिल में भी ये खुशी होगी Audio Cassette की आवाज़ सुनकर। तो ये रही दोस्तों एकदम original master cassette betaaj badshah की। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर ये साइड बी है, यहाँ पर लिखा है betaaj badshah और इसके चार गाने, और यहाँ पर वेस्टर्न का लोगो भी आप पढ़ सकते हैं और सारी जानकारी भी देख सकते हैं। इधर देखने पर ये साइड ए है, यहाँ पर भी betaaj badshah वेस्टर्न का लोगो आप देख सकते हैं और पांच गाने यहाँ पर भी लिखे हुए हैं। इसकी रील बहुत अच्छी है, जैसा कि आपको दिख रही होगी। अभी भी वही खनक, वही झनकार इसमें है जो कि 90s के दशक में हम लोग सुना करते थे। आज के ज़माने में तो ना तो फिल्में हैं ना गाने हैं और लोग एम पी थ्री के ऊपर निर्भर हो गए हैं, जिसका पता नहीं कब कौन डिलीट कर दे, कब करप्ट हो जाए। दोस्तों ये वो चीज़ है हमारे 90s के दशक में इतना पावर था कि अभी भी चलती है ना तो दिल खुश कर देती है। चलिए कवर दिखाता हूँ। तो ये रहा दोस्तों betaaj badshah फिल्म का ओरिजिनल मास्टर कैसेट का कवर, देख सकते हैं आप, ये देख लीजिए। और इधर आपको देखने को मिलेगा ये दिल लगी का म्यूजिकल ट्रेलर। जी हाँ दोस्तों, म्यूजिकल ट्रेलर। यदि इस फिल्म का आपको म्यूजिकल ट्रेलर सुनना है या इसका audio cassette review देखना है तो मेरे चैनल पर चैनल पर अपलोड कर दिए हैं, चाहे तो आप देख सकते हैं। अभी कुछ दिन पहले ही मैंने ये दिल लगी का audio cassette review किया था। इसमें अभी बहुत प्यारे प्यारे गाने थे, जैसे कि जब भी कोई लड़की देखूं मेरा दिल दीवाना बोले ओले ओले, सुना है ना आपने, बहुत ही प्यारे गाने थे। यदि आप देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर उपलब्ध है। इससे ही मतलब नहीं है, ढेर सारी audio cassette के रिव्यू आपको देखने को मिलेंगे। ये रहा फाइनली कवर। बैक साइड में देखें तो बैक साइड में भी सारी जानकारी आप पढ़ सकते हैं। चलिए अब हम आपको गाने पढ़ के दिखाते हैं और गानों की झलकियाँ भी आपको सुनाते हैं। दोस्तों इधर यदि हम देखें तो betaaj badshah लिखा हुआ है। इसके प्रोड्यूसर विजय मेहता जी थे, राइटर डायरेक्टर इकबाल दुरानी थे, लिरिक्स समीर के थे, म्यूजिक आनंद मिलिंद का था। चलिए अब आपको गाने सुनाते हैं। साइड ए का बहुत ही प्यारा गाना आ रहा है दोस्तों, दिल थाम कर बैठ जाइए, कहीं ना कहीं आपकी पुरानी यादें ताज़ा कर देगा। और गाने के बोल हैं मैंने तुझे दिल दिया, बहुत ही प्यारा गाना है, उदित नारायण सारिका कपूर की आवाज़ में।
मैंने तुझे दिल दिया धीरे धीरे प्यार में अपना बना लिया धीरे धीरे।
साइड ए का दूसरा गाना है चूड़ियाँ बजाऊंगी, जिसमें आवाज़ें हैं पूर्णिमा की।
चूड़ियां बजाऊंगी, प्रेम धुन गाऊंगी।
साइड ए का तीसरा गाना है एक चादर दो सोने वाले, जिसमें आवाज़ें हैं कुमार सानू एवं पूर्णिमा की।
एक चादर दो सोने वाले ऊपर से।
साइड ए का चौथा गाना है खामोश है ये लब, जिसमें आवाज़ें हैं एस पी बाला सुब्रमण्यम की।
खामोश है ये लब, दिल बेजुबान है।
साइड ए का पांचवा गाना है प्यार तो एक इम्तिहान है, जिसमें आवाज़ें हैं एस पी बाला सुब्रमण्यम एवं साधना सरगम की।
प्यार तो एक इम्तिहान है, प्यार तो
चलिए साइड बी की बात कर लेते हैं दोस्तों। तो साइड बी में जो पहला गाना आ रहा है वो है दोस्तों कभी मुश्किल में है दिल, जिसमें आवाज़ें हैं एसपी बाला सुब्रमण्यम एवं साधना सरगम की।
कभी मुश्किल में है दिल, कभी खतरे में जान है। प्यार तो एक
साइड बी का दूसरा गाना है प्यार आंखों का दर्पण, जिसमें आवाज़ें हैं एसपी बाला सुब्रमण्यम की।
प्यार आंखों का दर्पण, प्यार सीने की धड़कन,
प्यार सांसों की सर।
साइड बी का तीसरा गाना है कोई आशिक तो कोई दीवाना, जिसमें आवाज़ें हैं सुदेश भोसले एवं कविता कृष्णमूर्ति की।
कोई आशिक तो कोई दीवाना बना, कोई आशिक तो कोई दीवाना।
साइड बी का चौथा गाना है हंसी हंसी में कभी दिल, जिसमें आवाज़ें हैं कुमार सानू की।
ओ हंसी हंसी में कभी दिल को चुराना, हंसी हंसी में कभी दिल तोड़ जाना।
तो फाइनली इस Audio Cassette में पाँच और चार नौ गाने दिए हुए हैं। मैंने आपको नौ ही गानों की झलकियाँ सुनाई। अब आप मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताना कि इस Audio Cassette के आपको सबसे ज़्यादा कौन से गाने पसंद आए और किस गाने से आपकी कौन सी यादें जुड़ी हुई हैं, वो भी आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। तो कवर देख लिया, इधर से भी मैंने आपको पूरा कवर दिखा दिया मास्टर Audio Cassette का। चलिए अब आपको मैं नेक्स्ट दिखा देता हूँ। नेक्स्ट है हमारे पास एक बहुत ही प्यारा कॉम्बो, और कॉम्बो किसके साथ में है, जैसा कि आप देख रहे होंगे बोल राधा बोल के साथ में। यहाँ पर देख सकते हैं वेस्टर्न का लोगो, यहाँ पर लिखा है betaaj badshah, और हमारे betaaj badshah राजकुमार साहब का फोटो भी देख सकते हैं। साइड भी में है बोल राधा बोल, इसका भी मैंने दोस्तों अपना म्यूजिकल ट्रेलर और Audio Cassette review कर दिया है। यदि आपको देखना है तो मेरे चैनल पर उपलब्ध है। इससे ही मतलब नहीं दोस्तों, ढेर सारी कैसेट मिलेंगी। यदि आप कैसेट के दीवाने हैं तो मेरे चैनल पर एक बार ज़रूर विजिट करें, आपका दिल खुश हो जाएगा। तो साइड ए में है betaaj badshah और साइड बी में है बोल राधा बोल। इधर देखने पर दोनों फिल्मों के नाम लिखे हुए हैं। बैक साइड में देखने पर साइड ए में आपको betaaj badshah के पांच गाने मिलेंगे, साइड बी में बोल राधा बोल के भी पांच गाने मिलेंगे। ये देख लीजिए वेस्टर्न का लोगो और betaaj badshah, और साइड बी में बोल राधा बोल और वेस्टर्न का लोगो। ये दोस्तों कैसेट न्यू है, ठीक है। चलिए कवर दिखाते हैं। ये रहा दोस्तों कवर, देख सकते हैं आप। कहीं ना कहीं आपकी भी यादें ज़रूर जुड़ी हुई होंगी इस Audio Cassette से। दोस्तों यदि हम इसकी पैकिंग की बात करें तो पैकिंग इसमें नहीं डली हुई, लेकिन मुझे पता है ये ऊपर से इन्होंने स्लिप चिपकाई है। चलिए इस स्लिप को आपके सामने निकाल देते हैं और इसकी पैकिंग देख लेते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसकी पैकिंग है दिसंबर उन्नीस सौ मतलब फाइनली ये भी मास्टर Audio Cassette है, जैसा कि आपने देखा। तो दोस्तों अभी आपको मैंने दो Audio Cassette दिखा दी हैं, एक सिंगल मास्टर कैसेट और एक बहुत ही प्यारा कॉम्बो कैसेट। देखकर कहीं ना कहीं आपकी भी 90s की पुरानी भूली बिसरी यादें जरूर ही ताज़ा हो गई होंगी। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करना, अपने दोस्तों को शेयर करना और ऐसी वीडियो यदि आप प्रतिदिन आपके मोबाइल में देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर ज़रूर सेलेक्ट कर लेना। तो चलिए मिलते हैं फिर कल शाम के सात बजे अगली Audio Cassette के रिव्यू के साथ। जब तक के लिए आप सुनते रहिए 90s के पुराने नगमे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।